Everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank YouTube channel पर। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपका Full-Length Mock Test 2, ठीक है। कल हम लोग 1 कर चुके हैं जिसमें हम लोगों ने आपका कंप्यूटर सेक्शन देखा था, आ, उसके बाद आपका इंग्लिश का पोर्शन देखा था, उसके बाद आपका रीजनिंग एंड मेंटल एबिलिटी का पोर्शन डिस्कस करा था फुल फ्लेज अच्छे तरीके से। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपका GK and currentAffairs, उसके साथ साथ GK with special reference to Jammu and Kashmir. Then उसके बाद हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे आपके जनरल साइंस के एमसीक्यूज। टोटल हो जाएंगे आपके कितने, 120 एमसीक्यूज। तो आप लोग एंड में मुझे कमेंट करके बताएंगे कि 120 में से आपका स्कोर कितना रहा, ठीक है। हमारा टारगेट है 100 प्लस, ठीक है, 100 प्लस आपको लाने हैं 120 में से। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टेस्ट, देखते हैं आप लोग कितना प्रिपेयर हैं और 120 में से कितना स्कोर कर पाते हैं। तो अपना स्कोर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। और एक चीज़ और, जब भी आप क्वेश्चन देखें तो पहले स्क्रीन को पॉज करिए, खुद आंसर देने की कोशिश करिए, उसके बाद आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा फर्दर क्वेश्चन को। क्लियर है? इसकी पीपीटी आपको Telegram चैनल पे आफ्टर सेशन प्रोवाइड हो जाएगी फुल 120 मार्क्स की। ओके, 120 मार्क्स का पूरा मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगा, प्लस आपको एक मॉक टेस्ट और मिलेगा, ठीक है। दो मॉक टेस्ट अभी अपलोड करूंगा मैं अपने Telegram चैनल पे। उस मॉक टेस्ट में आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिलेगी, ठीक है, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिलेगी हर एक क्वेश्चन की। इसमें तो मैं यहाँ पे आपको खुद ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ सारा का सारा, बट ये वाला जो मॉक टेस्ट है इसमें आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन उसी में ही, पीपीटी में ही आपको प्रोवाइड कर दूंगा। क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, प्लस एक्सप्लेनेशन से आपको नॉलेज उसकी गेन करिए। जो आपका क्वेश्चन गलत होता है तो उस टॉपिक को आपको बार बार रिवाइज करना है, ठीक है। जो सही हो रहा है वो तो अच्छी बात है, क्लियर। बाकी ये सोशल मीडिया हैंडल है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। तो चलो आज का देखते हैं first question of general knowledge and currentAffairs जो आपका 20 नंबर का है। क्लियर? आ जाओ, पहला क्वेश्चन पूछा है official language of Goa. Goa की ऑफिशियल लैंग्वेज कौन सी है? मराठी है, कन्नड़ है, कोंकणी है या फिर तमिल है? यस, गोवा की ऑफिशियल लैंग्वेज आपसे पूछा गया है, तो इट्स कोंकणी। ओके, गोवा की ऑफिशियल लैंग्वेज है कोंकणी। ये अप्रॉक्स 2.5 मिलियन लोग बोलते हैं इसको, ठीक है, 2.5 मिलियन लोग इसको बोलते हैं कोंकणी। तो ये गोवा स्टेट की ऑफिशियल लैंग्वेज है। जो आपकी कोंकणी लैंग्वेज है ये एक इंडो आर्यन लैंग्वेज है। क्लियर, इंडो आर्यन लैंग्वेज कहते हैं हम लोग इसको, ये भी आपने याद रखना है रिगार्डिंग कोंकणी। ओके, कोंकणी लैंग्वेज है आपकी गोवा की ऑफिशियल लैंग्वेज। चलिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया है question second, who was the finance minister during 1991 economic reforms. 1991 में जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए थे उस टाइम पे आपसे ये पूछा गया है कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे भाई। यस, तो देखिए 1991 के जब रिफॉर्म्स आए थे तो आपकी सरकार किसकी थी, गवर्नमेंट किसकी थी भाई? तो गवर्नमेंट थी आपकी किसकी? पीवी नरसिम्हा राव जी की। ओके, पीवी नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट थी। उस गवर्नमेंट के दौरान उस टाइम पे मनमोहन सिंह जी सर्व कर रहे थे as a finance minister. Okay, Manmohan Singh ji, clear है कौन कर रहे थे? एज अ मनमोहन सिंह जी कर रहे थे एज अ फाइनेंस मिनिस्टर। और अगर हम बात करें तो thirteenth prime minister of India भी रह चुके हैं हमारे Manmohan Singh ji, thirteenth prime minister. Okay, इनका टेन्योर क्या था भाई, आ, कब से कब तक रहे हैं ये? 2004 से लेके 2014 तक। ओके, ये भी आपको याद रखना है रिगार्डिंग मनमोहन सिंह जी। ठीक है, ये पहले सिख कम्युनिटी के प्राइम मिनिस्टर बने थे, ये माइनॉरिटी कम्युनिटी के प्राइम मिनिस्टर थे, ये भी आपको याद रखना है। माइनॉरिटी कम्युनिटी के प्राइम मिनिस्टर थे पहले और फर्स्ट सिख प्राइम मिनिस्टर थे, ये भी आपको याद रखना है। और उसके बाद इम्पॉर्टेंट इनके नोटेबल काम जैसे कि changing India, the quest for equality in development, ये सभी भी आपको याद रखना है। क्लियर है भाई? चलें अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया भाई, देखिए, in India the custodian of foreign exchange reserve. Okay, foreign exchange reserve का हमारे देश में कस्टोडियन कौन होता है, ये आपसे पूछा गया है। यूनियन कैबिनेट होता है, आरबीआई होता है, एसबीआई होता है या फिर यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री होती है। यस, <clears throat> तो कस्टोडियन अपने इंडियन फॉरेन एक्सचेंज का कौन रहता है? हमेशा आरबीआई रहता है, that is Reserve Bank of India, RBI रहता है। ठीक है, आरबीआई का काम ही क्या होता है? मैनेज करना, मेंटेन करना फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो होते हैं वो हमारे एक्सटर्नल ट्रेड को प्रमोट करते हैं, हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और कंट्री को ग्रोथ, कंट्री की ग्रोथ में मदद करते हैं। कौन? फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, ये आपको याद रखना है। क्लियर है भाई? और ये जो अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं ये लीगल लॉ के अंडर आता है, रिटन डाउन है किसमें? आरबीआई एक्ट जो आपका 1934 का है उसके अंडर आता है। आरबीआई की अगर मैं आपसे बात करूं तो आरबीआई को एस्टेब्लिश हमने कब किया था भाई? यस, फर्स्ट अप्रैल 1935 को। ओके, फर्स्ट अप्रैल 1935 को आरबीआई का गठित किया गया था और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो वो है आपका मुंबई। ओके, मुंबई। आप लोग मुझे बताओगे करंट गवर्नर कौन है आपके आरबीआई के? यस, ये कमेंट सेक्शन में मुझे आप आंसर देंगे जल्दी जल्दी। जितने भी बच्चे देख रहे हो सभी लोग कमेंट करिए आरबीआई के करंट गवर्नर। यहाँ आपसे पूछा गया है क्या भाई, Which of the following statement is not correct, याद रखना not correct about प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट नहीं है वो आपको बतानी है। चलिए देखते हैं वन बाई वन करके ये आपकी स्टेटमेंट कौन सी यहाँ पे सही नहीं है। यहाँ पे क्या बोला गया है, स्टेटमेंट सही नहीं है वो आपने बताना है। क्लियर है। चलिए पहली आ गई, collectivization of fishers and fish farmers through fish farmer producer organization FFPOs to increase the bargaining power of fishers and fish farmers is a key feature of PMMSY। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही बात है, सही बोला गया है ये। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट आपसे क्या बोला गया है, For optimal outcomes cluster और area based approach would be followed with requisite forward and backward linkage and end to end solutions. बिल्कुल ये भी बात सही है regarding PMMSY। It will be implemented as a central sector scheme. क्या ये as a central sector scheme represent की गई थी? यस, तो नहीं भाई, ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम इंप्लीमेंट ऐसा नहीं किया गया था। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। ठीक है, central sector scheme C S is a different thing, centrally sponsored scheme is a different thing. तो ये एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम थी। ओके, सेंटर ने स्पॉन्सर्ड किया था, ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम कहलाती है, ना कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम। क्लियर, तो ये हो जाता है आपके पास गलत। The scheme to bring blue revolution through sustainable and responsible development of the fisheries sector in India, बिल्कुल ये बात भी सही है रिगार्डिंग प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। ये स्कीम जो है इंप्लीमेंट की गई थी जो for the period of five year, कितने साल के लिए? पाँच साल के लिए इंप्लीमेंट की गई थी। कब से कब तक? आपके 2020-21 से लेके आपका 2024-25 तक। ठीक है, ये इसका लास्ट ईयर है जो आपकी इंप्लीमेंटेशन थी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की। ये एक अम्ब्रेला स्कीम है जो आपके सेपरेट कंपोनेंट्स के अंडर आती है। एक आपकी सेंट्रल सेक्टर स्कीम, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है आपकी, याद रखना आपने, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है आपकी। सेंट्रल सेक्टर स्कीम कंपोनेंट जो है और सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम जो है, ये दोनों आपके अलग अलग कंपोनेंट हैं। तो इसी के साथ आपका जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है ये आपका गलत हो जाता है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए अब चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपसे पूछा गया, लेंथ पूछा गया आपके पोंगयोंग लेक की। पोंगयोंग लेक जो है आपकी, इसकी लेंथ आपने बतानी है। यस, पोंगयोंग लेक जो है इसको पेंगयोंग सो भी कहते हैं। लेक की जगह आप लोग पोंगयोंग सो भी कहते हैं। ठीक है भाई, ये आपने याद रखना है। और पोंगयोंग लेक जो है ये आपकी कहाँ पे है? ये आपकी है Leh district of Ladakh. Okay, Ladakh में आपको ये देखने को मिलता है, लद्दाख यूनियन टेरिटरी की लेह डिस्ट्रिक्ट में आपको ये देखने को मिलेगा। ये आपका ईस्टर्न लद्दाख से वेस्टर्न तिब्बत तक एक्सपेंड हो रखी है आपकी ये लेक। ये आपकी पाँच सब लेक्स में फर्दर कैटेगराइज है। पोंगयोंग स्लो, सो न्याक, रमसो, जिसको ट्विन लेक कहते हैं, रमसो ट्विन लेक कहते हैं, याद रखना आपने, न्याक सो भी कहते हैं। और ये जो है आपकी एक सोडा लेक टाइप है। क्या है ये आपकी सोडा लेक टाइप है, जिसको आप लोग पैन कुंग हू भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पैन कुंग हू। तो ये आपकी 134 किलोमीटर लंबाई आपको इसकी देखती, देखने को मिलती है। तो थर्ड वन हो जाएगा आपका correct answer regarding Pangong lake. Okay, चलिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया है APM is the term used in the second generation reforms, what is the APM? APM क्या चीज है जो आपकी सेकंड जनरेशन रिफॉर्म्स के टाइम पे यूज करी गई थी? यस बताइए, एपीएम क्या है ये? Administrator and persons mentor, administrator and people's mechanism, administrator price mechanism, administrator people mechanism. Yes, APM क्या चीज है ये? देखो भाई, एपीएम चीज क्या थी आपकी, एपीएम कंसेप्ट क्या था? बेसिकली इस टर्म का मतलब था कि कोई भी प्रोडक्ट इकोनॉमी की, ठीक है, उसकी जो प्राइस है जो फिक्स हो और रेगुलेट की जाए किसके द्वारा? गवर्नमेंट के द्वारा। एक तो फिक्स हो, दूसरी इसकी जो प्राइस है रेगुलेट की जाए किसके द्वारा? गवर्नमेंट के द्वारा। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? एपीएम, ठीक है, APM that is administered price mechanism. Okay, option third हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। क्लियर है? ठीक है, चलें अब आगे। चलिए जी, यस, अगला सवाल आपसे क्या पूछा गया है? Which venue is selected for 2024 Olympic Games? 2024 Olympic Games का जो आपका वेन्यू कहाँ पे सेलेक्ट किया गया है ये आपसे पूछा है। यस बताइए भाई, 2024 का ओलंपिक्स कहाँ पे होने वाला है ये? तो ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा भाई? इट्स इन पेरिस, फ्रांस में। ओके, फ्रांस में देखने को मिलेगा आपको 2024 का ओलंपिक्स। क्लियर? टॉर्च बियरर कौन रहने वाला है? यस, ये मुझे बताइए आप लोग, 2024 ओलंपिक्स का टॉर्च बियरर कौन रहने वाला है हमारा? यस, हमारे शूटर हैं ये। जनवरी मंथ की जो मैंने कंपाइलेशन करंट अफेयर करवाई थी उसमें ये मैंने करवा रखा है आपको ये क्वेश्चन। यस, ठीक है, ओके। तो मोटो क्या रहेगा आपका ओलंपिक्स 2024 का? That is made for sharing. Okay, made for sharing. Clear, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है, क्लियर। चलो अब चलते हैं भाई आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, World Poetry Day is celebrated on which of the following dates? World Poetry Day आपकी किस दिन मनाई जाती है? वर्ल्ड पोएट्री डे, तो पहली चीज आपको पता होनी चाहिए पोइट्री डे कब मनाई जाती है और पोइट्री डे सेलिब्रेट किसके द्वारा की जाती है, तो ये यूनेस्को के द्वारा की जाती है। ओके, ये भी आपको याद रखना है, यूनेस्को के द्वारा ये सेलिब्रेट की जाती है हर साल आपकी इकतीस, सॉरी इक्कीस मार्च को। ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को ये सेलिब्रेट की जाती है आपकी वर्ल्ड पोइट्री डे। यूनेस्को ने इसको अडॉप्ट करा था 21 मार्च, कब? जब थर्टीएथ जनरल कॉन्फ्रेंस हो रही थी पेरिस की 1999 में। क्लियर, ये आपने याद रखना, 1999 में इसको अडॉप्ट किया गया था। प्लस अगर हम लोग यूएन यूनेस्को की बात करें तो यूनेस्को फाउंड कब हुआ था आपका? तो यूनेस्को की बात करें तो यूनेस्को आपका फाउंड हुआ था भाई 1945 में। ठीक है, 1945 में आपका यूनेस्को फाउंड हुआ था। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में, फ्रांस में। क्लियर, पेरिस फ्रांस में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलता है भाई। चलिए आ जाएं अगले सवाल के ऊपर। अगला सवाल आपसे पूछा गया है भाई, India with which other country released first encyclopedia on their age old cultural contacts tracing back their history over दो, दो हजार साल पहले की। इंडिया ने अभी पहला इंसाइक्लोपीडिया रिलीज करा है किस कंट्री के साथ मिलके? उनके जो ओल्ड हेरिटेज कल्चरल ट्रेसेस थे बैक के वो और उसकी जो हिस्ट्री थी वो समहाउ सिमिलर थी, तो ये किसके साथ मिलके इंडिया ने किया है? तो इट्स चाइना। ठीक है, याद रखना है आपने, ये चाइना के साथ इंडिया ने मिलके इंसाइक्लोपीडिया रिलीज करा है। ठीक है भाई, ये स्टार्ट कहाँ से होगा? जो चाइनीज विजिटर थे ह्यून सांग जो इंडिया में आए थे सेवनटीन्थ सेंचुरी में, उसके बाद बुद्धिस्ट कल्चर जो चाइना में है उसकी बात करी जाएगी, तो ये सभी चीज़ें आपकी इस इंसाइक्लोपीडिया में आपको देखने को मिलेगा। क्लियर है? चलो नेक्स्ट आपसे पूछा गया है which one of the following is not a member of a Quad group. Quad group जो नेशंस हैं इनमें से कौन उनका मेंबर नहीं है? क्वाड ग्रुप्स। यस, देखो भाई ये कोई अलायंस नहीं है, ये एक ग्रुपिंग है। ठीक है, ये क्या है? एक ग्रुपिंग है। कितने नेशंस की? चार नेशंस की। तो वो कौन कौन से चार हैं? एक जापान है आपका, ओके, इंडिया है आपका, ओके, ऑस्ट्रेलिया है, ओके, देन यूएस है। ये चार हैं आपके क्वाड ग्रुपिंग में। यूएस है, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, फ्रांस आपको देखने को नहीं मिलता इसमें। ठीक है, फ्रांस आपका नहीं है मेंबर इसमें, तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है भाई, क्लियर। और जो क्वाड ग्रुप है ये आपका किसने आइडिया दिया था? जापान के जो आपके फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे शिंजो ओबे, शिंजो ओबे ने इसका आइडिया दिया था। कब दिया था ये? 2007 में।
तो ये भी आपको याद रखना है रिगार्डिंग क्वाड ग्रुपिंग। क्लियर? चलिए आ जाए भाई। Dash is the payment method most often use in international trade which offers the exporter best assurance of being paid for the product sold internationally. इनमें से कौन सा मेथड है जो यूज किया जाता है इंटरनेशनल ट्रेड के लिए जो एक्सपोर्टर को बेस्ट एश्योरेंस और पेड पैसा देता है उस प्रोडक्ट के लिए जो इंटरनेशनली सोल्ड होती है? Bill of lading, letter of credit, open account या ड्राफ्ट्स। यस, क्या है ये, कौन सा मेथड है ये? तो इट्स लेटर ऑफ क्रेडिट। ठीक है भाई, इसको हम लोग कहते हैं letter of credit. Letter of credit क्या है? ये मोस्ट सिक्योर मेथड होता है आपकी पेमेंट का, जो आपका बैंक लेटर देता है और गारंटी देता है सेलर को कि भाई जो बायर है वो आपको करेक्ट अमाउंट पे करेगा आपके स्पेसिफाइड टाइम से पहले पहले, जो आपने टाइम फिक्स किया है उससे पहले पहले ये आपको बैंक लेटर देता है। क्लियर, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें यहाँ पे किसकी, बिल ऑफ लैंडिंग की, ये मोस्ट वाइटल डॉक्यूमेंट होता है जो आपको रिक्वायर्ड होता है किसके लिए, शिपिंग प्रोसेस में ट्रेड के लिए, बिल ऑफ लैंडिंग। ठीक है, शिपिंग प्रोसेस के लिए आपको ये डॉक्यूमेंट चाहिए होता है। ओपन अकाउंट की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, ओपन अकाउंट ट्रांजैक्शन जो आपकी इंटरनेशनल सेल्स में गुड्स और शिपिंग में और डिलीवरी बिफोर पेमेंट जो होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं आपके ओपन अकाउंट। ड्राफ्ट्स आप सभी को पता ही है क्या चीज़ है ड्राफ्ट। क्लियर, चलो अब चलते हैं भाई अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या बोला गया है भाई, Who among the following was one of the speakers after Jawaharlal Nehru to address the parliament on the midnight of 15 August uh, 1947? तो आपका स्पीकर पूछा गया है कौन थे उस time? Yes, option A C Rajagopalachari, Rajendra Prasad, Sarvepalli Radhakrishnan ji, Sardar Vallabh Bhai Patel. Yes, तो लाल जवाहरलाल नेहरू जी ने बहुत फेमस उस टाइम स्पीच दी थी पार्लियामेंट में, जिसको हम लोगों ने क्या कहा था, tryst with destiny. Clear, tryst with destiny. Clear, तो जवाहरलाल नेहरू ने वो स्वान किया था PM of PM of independent India उस टाइम पे। ठीक है, वंदे मातरम जो है वो एज अ नेशनल सॉन्ग गाया गया था वहां पे, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है भाई, क्लियर। तो उस टाइम कौन थे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी। ऑप्शन हो जाएगा आपका that is third one is correct. Clear, चलो आए अगले सवाल की ओर। Prime Minister has launched Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana on tenth September 2020। What is the tenure for this scheme? अभी मैं आपको रिवाइज करवा के आ चुका हूं क्या है इसका टेन्योर भाई, 2020 से 2025 तक कितना, पाँच साल की ये स्कीम थी। ठीक है, पाँच साल की ये स्कीम थी, क्योंकि ये अभी आखिरी साल इसका चल रहा है तो इसलिए ये न्यूज़ में भी है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए next, Black Scholes pricing model is used for. Black Scholes pricing model जो है ये किसके लिए यूज होता है? ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए, फॉरवर्ड के लिए, फ्यूचर के लिए या ऑल ऑफ द अबव, किसके लिए यूज होता है ये? यस, तो ये जो मॉडल है आपका ये डिटरमाइन करता है वैल्यू किसकी, कॉल ऑप्शन की। तो आपका ऑप्शन वन हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Advantage of hydro electric power station over thermal power station is, इसमें से कौन सी एडवांटेज है आपके पास, आ, किसकी, power, hydro electric power station की थर्मल पावर स्टेशन के कंपैरिजन में। Initial cost of hydro power station is low, okay. Operating cost of hydro power project is low, okay. Hydro power, hydro electric power station can supply the power through the year. Hydro electric power station can be constructed at a place where energy is required. Yes, कौन सा है आपके पास स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट? तो सेकंड स्टेटमेंट आपको मिलेगी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट के भाई जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है आपकी किसकी, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट की, वो लो रहती है। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन है आपका करेक्ट वन। क्लियर, चलो। Union Territory of Jammu and Kashmir joined hands with which of the following agency program for impact based flood forecasting. ठीक है, इम्पैक्ट बेस्ड फ्लड फोरकास्टिंग के लिए इंडिया ने uh, किस देश की एजेंसी से या फिर कौन सी एजेंसी से हाथ मिलाया है हमारे जम्मू एंड कश्मीर ने? Yes, UK space agency, Japan aerospace exploration agency, NASA के साथ या फिर रॉसकॉमोस के साथ, रॉसकॉमोस के साथ। यस, किसके साथ किया है? तो ये है UK space agency. Okay, option A हो जाएगा आपका correct answer. Union territory of Jammu and Kashmir ने इन्होंने हाथ मिलाया अभी किसके साथ, यूके स्पेस एजेंसी प्रोग्राम के साथ। किसके लिए? एक कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट जो इम्पैक्ट बेस्ड फ्लड फोरकास्ट बताएगा। ठीक है, ये आपने याद रखना है भाई। चलो आए अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है which of the following dates was India and Pakistan border drawn. किस डेट को इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर जो है वो ड्रॉ किया गया था? पंद्रह अगस्त 1947, सत्रह अगस्त 1947, अठारह अगस्त 1947, इलेवेंथ अगस्त 1947। तो ये आपका सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त 1947 को किया गया था। तो बॉर्डर लाइन का नाम क्या था भाई? That is Radcliffe line. Okay, Radcliffe line, ये भी आपने याद रखना है। मैकमोहन लाइन इंडिया चाइना के बीच में है। ठीक है, सर क्रिल रेड क्लिफ ने इसको बाइफर्केट किया था इंटरनेशनल बाउंड्री कब? सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, ये आपने याद रखना है। आ, बाकी तो मॉडर्न मॉडर्न हिस्ट्री में हम लोग कर चुके हैं अच्छे से डिस्कस। क्लियर, चलो नर्मदा वैली, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे। Narmada valley is example of, Narmada valley जो है ये आपकी किसकी एग्जांपल है? रिफ्ट वैली है ये, फॉल्ट स्क्रैप है, या फिर नापी है, या हॉस्ट है? क्या है ये? रिफ्ट वैली है आपकी नर्मदा वैली। ठीक है, नर्मदा वैली आपकी रिफ्ट वैली है। नर्मदा जो है ये वन ऑफ द रिवर है इंडिया की जो फ्लो करती है as a rift valley. Clear, as a rift valley flow करती है। ये वेस्ट फ्लो करती है westward between the Satpura and Vindhya range, ठीक है, विंध्या और सतपुरा के बीच में से ये आपकी फ्लो करती है, ठीक है, ये आपने याद रखना है रिगार्डिंग नर्मदा, ठीक है, नर्मदा। अब मुझे ये बता दो आप लोग कि नर्मदा जो है ये आपका ओरिजिनेट कहाँ से होती है। ड्रेनेज का सिस्टम जब हम लोगों ने किया था तो बड़े ही प्यार से मैंने वहाँ पे आपको सारी ट्रिक्स के साथ सारी रिवर समझाई है, तो ओरिजिन नर्मदा का आप लोग मुझे बताएंगे, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which year did Kailash Satyarthi won Nobel Peace Prize? Nobel Peace Prize Kailash Satyarthi ने कब जीता था? यस, कैलाश सत्यार्थी 2014 में, 2012, 2015 या 2013? तो ये कब जीता था भाई? 2014 में, ठीक है। कैलाश सत्यार्थी ने नोबेल पीस प्राइज जीता था किसके साथ? मलाला यूसुफी के साथ, याद रखना है आपने, मलाला यूसुफी के साथ मिलके इसने ये नोबेल प्राइज इन्होंने जीता था, तो 2014 में ये जीता था, क्लियर। चलिए अब आ जाओ भाई GK with special reference to Jammu and Kashmir, clear. After scrapping article 370, article 370 scrap करने के बाद what is the percentage of reservation for the minorities in Jammu and Kashmir? Jammu and Kashmir में माइनॉरिटीज के लिए कितनी परसेंटेज रह गई है 370 स्क्रैप होने के बाद, एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 के बाद? तो ये आपकी कितनी रह गई है भाई? 16%, ओके, माइनॉरिटीज के लिए 16%, ओके। चलिए आ जाएं अब नेक्स्ट सवाल के ऊपर। Which of the following district is called as the land of countless spring? Land of countless spring किसको कहा जाता है? रामबन, किश्तवाड़, अनंतनाग या डोडा? यस, तो ये आपका अनंतनाग को कहा जाता है। क्या भाई साहब? That is countless springs, land of countless spring. ये आपका साउथ ऑफ कश्मीर में पड़ता है, साउथ ऑफ श्रीनगर में पड़ेगा, 52 किलोमीटर्स अप्रॉक्स आपका अनंतनाग पड़ता है uh, कश्मीर में, ठीक है। uh, और ये आपका बिगेस्ट टाउन है आफ्टर श्रीनगर, ये भी आपको याद रखना है रिगार्डिंग अनंतनाग, क्लियर, ठीक है। चलिए यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या बोला गया भाई? Who among the following person is also known as Sher Kashmir? Sher Kashmir किसको कहा जाता है? सैयद मीर कासिम, स्वामी लक्ष्मण जू, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला या नन ऑफ these? शेर कश्मीर किसको कहा जाता है? तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला जी को शेर कश्मीर के नाम से बोला जाता है। ये लीडर थे आपके किसके? National Conference Kashmir largest party जो है अपने, अपनी कश्मीर की लार्जेस्ट पार्टी है ये, क्लियर है, याद रखना, ये पॉलिटिकल फिगर है, इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल फिगर है शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, क्लियर है, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who was the first Kashmiri poet to write in black verse? Black verse में कौन पहला कश्मीरी है जिन्होंने लिखा था?
ये कश्मीर के प्रोमिनेंट पोइट हैं ट्वेंटी सेंचुरी के। ओके, याद रखना आपने, ट्वेंटी सेंचुरी के ये कश्मीर के प्रोमिनेंट पोइट थे, ठीक है, जिन्होंने ब्लैक वर्स में लिखा था कश्मीरी पहले ये पोइट थे। तो इनका नाम था आपका दीनानाथ नदीम, दीनानाथ नदीम। इनकी जो पोइट्री थी वो एक न्यू फेज उसने इंट्रोड्यूस किया था कश्मीरी पोइटिक स्टाइल्स में, ठीक है, कश्मीरी पोइटिक स्टाइल में। और जो कश्मीरी लैंग्वेज में ग्रेट ग्रेस और क्राफ्टमैनशिप उन्होंने यूज़ की थी अपनी पोइट्री में, ठीक है। ये जो आपकी दीनानाथ नदीम जो है उन्होंने फोक स्टाइल में आपकी पोइट्रीज भी कंपोज की हैं, ये आपने याद रखना है, ठीक है। दीनानाथ जी को 1971 में, ओके, कब? 1971 में सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड से नवाजा गया था और साहित्य नाटक अकेडमी अवार्ड से नवाजा गया था इनकी बुक के लिए। कौन सी बुक? That is Shishi Kul, Shishi Kul, okay, Shishi Kul book के लिए इनको ये अवार्ड्स भी दिए गए थे। क्लियर? चलिए आ जाए अगले सवाल के ऊपर। Panchayat election held in Kashmir for the first time on, Kashmir में पहली बार पंचायती इलेक्शन कब हुए थे, ये आपसे पूछा है भाई। 11 सितंबर 65, 9 मार्च 94, 2 नवंबर 98 या फिर 9 अगस्त 1969। पंचायत इलेक्शन आपके कश्मीर में फर्स्ट टाइम हेल्ड हुए थे आपके 9 अगस्त 1969 में। क्लियर? 9 अगस्त 1969 में। और ये जो इलेक्शन थे ये कंडक्ट करवाए गए थे इंडिया में पहली बार, ठीक है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। ओके, चलो अब चलते हैं भाई आपका नेक्स्ट सवाल की ओर। Dogra rulers in Jammu and Kashmir claimed that they belong to the race of, कौन सी रेस से ये बिलोंग करते हैं? सूर्यवंश है, चंद्रप्रभा से, घाटवंशी से या फिर बशमन से? यस, डोगरा रूलर जो जम्मू एंड कश्मीर के हैं वो ऐसा क्लेम करते हैं वो सूर्यवंश से बिलोंग करते हैं, ये इनकी ये रेस है, ठीक है। डोगरा रूलर्स जो हैं ये आपके एंशिएंट क्षत्रिय जो हैं उनके महाभारत टाइम से उनके ये डिसेंडेंट हैं, ठीक है। महाराजा गुलाब सिंह जो हैं ये आपको great vigour foresight and determination से बोला जाता है, man of great vigour, man of foresight, man of determination, ये आपने याद रखना है रिगार्डिंग किसके भाई साहब, गुलाब सिंह जी, महाराजा गुलाब सिंह जी, ठीक है भाई। और आ, हाँ, तो इन्हीं के डोगरा रूलर्स के टाइम पे ही आ, आपके यहाँ पे फोर्ट्स बिल्ट हुए थे जे एंड के में, ठीक है। बहुत सारे फोर्ट्स यहाँ पे बनाए गए थे during the tenure of Dogra rule. Which of the following places is also known as Takht Suleman in Jammu and Kashmir? Jammu and Kashmir में तख्ते सुलेमान किसको कहा जाता है? जामा मस्जिद को, शंकराचार्य टेम्पल को, पेयर टेम्पल को, हॉल ऑफ फेम को, किसको कहा जाता है? तो ये आपका शंकराचार्य टेम्पल को कहा जाता है तख्ते सुलेमान, ठीक है। शंकराचार्य को तख्ते सुलेमान कहा जाता है। ग्यारह सौ फीट अबव सरफेस लेवल से है ये शंकराचार्य हिल्स पे। क्लियर है, ये आपको याद रखना शंकराचार्य टेंपल, ठीक है। और शिवा टेंपल की अगर मैं आपसे बात करूं तो ये कल्हाना बिलीव कर, ये बिलीव करा जाता है कल्हाना की बुक में कि ये राजगुप्त आदित्य ने बनाया था तीन सौ इकतीस, तीन सौ इकहत्तर बीसी में, ठीक है। कब? तीन सौ इकहत्तर बीसी में राज, राजा गुप्त आदित्य जी ने बनाया था। डोगरा रूलर जो गुलाब सिंह की बात करूं, इन्होंने कंस्ट्रक्ट किया था स्टोन स्टीयर्स, जो स्टोन की स्टीयर्स उस टेंपल के बाहर, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। शंकराचार्य टेंपल, वहां उस टेंपल से आपको बाहर पूरा व्यू कश्मीर का देखने को मिलता है, ठीक है। चलो अभी जो मोदी जी आए थे यहाँ पे, तो उन्होंने भी दूर से नमस्कार करा था ये आपके टेम, इस टेंपल को। Clear. Which of the following crop is grown extensively in Pulwama tehsil in Jammu and Kashmir? Pulwama tehsil Jammu and Kashmir में इनमें से कौन सी क्रॉप उगाई जाती है? मेज, सैफरॉन, कॉफी या राइस? यस बताइए भाई। तो ये आपका क्या है भाई? That is saffron. क्या है? सैफरॉन। सैफरॉन क्या है ये? ये आपकी कैश क्रॉप है। Okay, saffron is a cash crop. ये Pulwama tehsil of Jammu and Kashmir में उगाया जाता है। सैफरॉन क्रॉप जो है वो उसको वेदर कंडीशन के लिए, डिफरेंट डिफरेंट वेदर कंडीशन चाहिए होता है उसको उगाने के लिए। ये हार्वेस्ट किया जाता है अक्टूबर में और अर्ली नवंबर में, ये भी आपको याद रखना है। इसकी लेबर और सीड कॉस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई रहती है। क्लियर है? ये आपका वन ऑफ द एक्सपेंसिव है ग्रो करने के लिए आपका सैफरॉन, ठीक है, सैफरॉन। चलो आ जाओ भाई अगले सवाल पे। क्रो डांस, चौकी नाच, Lohri Chhajja dance are popular folk dances of which state? कौन सी स्टेट के ये फोक डांसेस आपको देखने को मिल रहे हैं? क्राउ डांस जिसमें कौआ डांस होता है, ठीक है, ये ट्रेंड आर्टिस्ट के द्वारा किया जाता है आपके जम्मू रीजन में। क्लियर, ये आपका जम्मू रीजन में डांस किया जाता है ट्रेंड डांसर के द्वारा, ठीक है। और ये आपकी डोगरा डांस परफॉर्म है जो आपके हिली रीजन में किया जाता था, ठीक है, कौआ डांस, ठीक है, स्किलफुल आर्टिस्ट ही इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट आपके पास है चौकी डांस। चौकी डांस जो है आपका, ये भी जम्मू रीजन से है, ये एक सिंगल पर्सन करता है, ठीक है, ये हमेशा सिंगल पर्सन के द्वारा किया जाता है, सिंगल पर्सन। नेक्स्ट है लोहड़ी छज्जा। लोहड़ी छज्जा जो है ये लोहड़ी के ओकेजन पे किया जाता है, तो ये आपका जम्मू एंड कश्मीर के फोक डांसेस हैं, ठीक है, ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए आ जाएं अगले सवाल के ऊपर। Which one of the, which one following types of apple is the most popular apple in Kashmir? Kashmir में सबसे ज्यादा पॉपुलर कौन सा टाइप का एप्पल है? uh, केसरी, हजरत बली, डिलीशियस या अमरी?
तो इट्स अमरी, अमरी या फिर आप इसको अम्बरी कश्मीरी एप्पल भी कहते हैं, अम्बरी कश्मीरी एप्पल, ओके, अम्बरी कश्मीरी एप्पल। तो ये यहाँ का मोस्ट पॉपुलर एप्पल है आपका अम्बरी। क्लियर, याद रखना है आपने ये। तो ये टाइप ऑफ एप्पल जो है ये आपका ब्लश्ड रेड होता है, स्ट्राइप्ड, इसमें स्ट्राइप्स होती हैं और मीडियम साइज का होता है, कोनिकल शेप होती है इस एप्पल की, ठीक है, कोनिकल शेप में आपको ये देखने को मिलता है, ठीक है। और ये लॉन्ग स्टोरेज लाइफ रखता है, दैट्स वाई इसीलिए फेमस है ये, इसको आप लंबे समय तक रख सकते हैं, ठीक है भाई। और बाकी आपको पता ही है, और सितंबर अक्टूबर में आपके जो एप्पल हैं ये यहाँ पे तैयार होते हैं कश्मीर में। डेजर्ट की वैरायटी होती है यहाँ कश्मीर में, और फ्रूट्स की, फ्रूट्स को राइप करते हैं हम लोग अक्टूबर में। एम्बरी जो है इसको इंडिजीनियस, ये कश्मीर का ही है, इंडिजीनियस टू कश्मीर है, और बाकी तो कुछ खास नहीं है एप्पल्स के रिलेटेड। चलिए आइए अगले सवाल के ऊपर। In which of the following years the state constitution of Jammu and Kashmir came to force? Jammu and Kashmir का कॉन्स्टिट्यूशन कब आया था फोर्स में, ये आपसे पूछा है। 26 नवंबर 1951, 26 जनवरी 1957, 26 नवंबर 1954, 26 जनवरी 1952। तो जम्मू एंड कश्मीर का जो कॉन्स्टिट्यूशन है भाई वो आ, हमने कब आया था, कॉन्स्टिट्यूशन फोर्स में आया था 26 जनवरी 1957 को, 26 जनवरी 1957 को। और स, आपका 17 नवंबर, ओके याद रखना ये डेट भी, 17 नवंबर 1956 को हमने इसको अडॉप्ट करा था। क्लियर, अडॉप्ट कब करा था? 17 नवंबर 1956 को, और फोर्स में कब आया? 26 जनवरी 1957 को। क्लियर है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक। चलिए यस, अगला सवाल देखिए। What was the name of the Iranian saint who was the founder of Islam in Kashmir? Iranian saint कौन थे जो कश्मीर में जिन्होंने इस्लाम लाया था? अ, मीर सैयद अली हमदानी, कुतुबुद्दीन जी, शाह मीरी, फैजल शाह। यस, फैजल शाह। तो Mir Sayyid Ali Hamdani, okay, option A हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ये एक ईरानियन थे जिन्होंने कश्मीर में क्या लाया था, इस्लाम फैलाया था। रिमार्केबल पर्सनैलिटी है ये। ये कश्मीर में वो थर्ड विजिट थी इनकी कश्मीर में, जब इन्होंने 700 सैयद हमदन जो थे उनको यहाँ पे कन्वर्ट किया था इस्लाम में, सैयद में। क्लियर, ये आपने याद रखना है। इनकी मिशनरीज एक्टिव्स यहाँ वैली में आई थी और इन्होंने अपने सेंटर्स भी खोले थे। थर्टीन एटी नाइन में कुतुबुद्दीन ऐबक जब मर गए थे तो उन्होंने इसका जो एल्डेस्ट सन था सुल्तान सिकंदर, उसने यहाँ पे सक्सीड किया था फर्दर उसको, ठीक है। तो मीर सैयद अली हमदानी ये ईरानियन सेंट थे जो कश्मीर में इस्लाम लेके आए थे, ठीक है। चलिए आ जाए। The name of the, the name of which of the following national park in Jammu and Kashmir literally stands for ten villages. इनमें से कौन सा पार्क है जिसका लिटरली मतलब होता है टेन विलेजेस? कौन सा है वो आपका पार्क? तो डाचीगाम। डाचीगाम का मतलब ही होता है आपका टेन विलेजेस। क्या? Ten villages. Relocation of ten villages, its formation could be a reason behind this. तो डाचीगाम जब पार्क बना था यहाँ से रीलोकेट किए थे आपके दस गाँव को। क्लियर है भाई साहब? उन्नीस सौ दस में ये पार्क डिक्लेयर किया गया था एज अ प्रोटेक्टेड पार्क। क्या? एज अ प्रोटेक्टेड पार्क। तो आपको अगर डाचीगाम की बात करूं, यहाँ पे स्पीशीज कौन कौन सी रहती हैं? ब्राउन बियर रहता है, ठीक है, ब्राउन बियर रहते हैं यहाँ पे। उसके बाद हंगुल रहता है, ओके, हंगुल है, लेपर्ड है, ओके, ब्लैक बियर है, क्लियर। उसके बाद गोरल है। ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी डाचीगाम में, ठीक है, टेन विलेजेस। चलिए, which of the following lakes of Jammu and Kashmir is situated in Ganderbal district and connected with Jhelum by canal. कौन सी आपसे पूछा गया लेक है जो गांदरबल में है और झेलम कैनाल के थ्रू ये कनेक्टेड है, तो वो है आपका मानसबल। ओके, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। मानसबल लेक जो है आपकी जम्मू एंड कश्मीर की, ये गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है और ये झेलम नदी के कैनाल के थ्रू ये कनेक्टेड है। क्लियर है। और ये जो लेक है आपकी लोकेटेड है सफापोरा एरिया गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में, सफापोरा एरिया। क्लियर है, याद रखना है आपने ये। आ, बाकी और तो ठीक है। चलिए, गंगाबल लेक, गंगाबल लेक भी आपने याद रखना है कहाँ पे है, गांदरबल में, ठीक है भाई। चलो, yes, next one is in which of the following mountain range the famous glacier Kolahoi is located. Kolahoi glacier जो है आपका कौन से माउंटेन रेंज में लोकेट करता है? अमरनाथ, ज़स्कर, अफरत या फिर कियोनलोम। तो अमरनाथ माउंटेन रेंज में आपका कोलोही ग्लेशियर जो है फेमस कोलोही ग्लेशियर लोकेट करता है अमरनाथ माउंटेन रेंज जम्मू एंड कश्मीर की है। वहीं पे आपकी होली अमरनाथ केव भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है भाई। वहां से आपको पास करना पड़ता है महागुना पास, ठीक है, तो जाके आप अमरनाथ में पहुंचते हैं। क्लियर है, ठीक है भाई। चलिए आइए नेक्स्ट सवाल की और यस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला। Which uh, of the following is correct about recently launched National Generic Document Registration System NGDRS by Jammu and Kashmir Lieutenant Governor Manoj Sinha ji के द्वारा अभी अभी ये लॉन्च किया गया था। तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे आपको करेक्ट है इसके रिगार्डिंग? पहला, it will change existing manual registration system to online registration of all transaction in sale, purchase and transfer of land. तो बिल्कुल सही है पहला।
In first phase five district Srinagar, Samba, Kathua, Udhampur have been included under NGDRS coverage. Okay ji, both A and B या फिर दोनों गलत, तो बिल्कुल थर्ड वन हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। दोनों ही स्टेटमेंट आपके पास यहाँ पे सही है। ठीक है भाई, हेजल फ्री सर्विस डिलीवरी आपको मिलेगी। Stock holding corporation of India के द्वारा ये कोऑर्डिनेशन दिया जा रहा है, जिसमें आपको नॉर्मल स्टैम्प पेपर और ई स्टैम्प पेपर रिप्लेस कर दिए जाएंगे। यहाँ पे आपका एग्जिस्टिंग मैनुअल जो है उसको बिल्कुल ही चेंज करके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो जाएंगी सारी की सारी आपकी सेल परचेज और ट्रांसफ़र ऑफ लैंड का सारा का सारा NGDRS के अंडर। तो दोनों यहाँ पे स्टेटमेंट करेक्ट दी गई हैं आपको। क्लियर? चलो, which of the following soil is most suitable for growing almonds, apples and walnuts in Kashmir? इनमें से कौन सी सॉइल जो है आपको सूटेबल रहती है वॉलनट, आलमंड, एप्पल वगैरह उगाने के लिए? Kerava soil, hill soil, laterite soil या फिर रेड सॉइल। तो ये जो सॉइल्स हैं आपने अगर नहीं पढ़ी हैं तो all about J and K playlist है, वहाँ पे जाके आप लोग पूरे जे एंड के की इकोनॉमी के बारे में, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में, उसके बाद जितने भी क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं वहाँ पे मैंने एमसीक्यूज के थ्रू सारे टॉपिक आपको टॉपिक वाइज समझाया, वो भी जाके देख लीजिएगा। केरवा सॉइल है आपका करेक्ट आंसर, ये आपका मोस्ट सूटेबल होता है आलमंड्स, एप्पल्स, वॉलनट्स, सैफरॉन वगैरह उगाने के लिए। कैरवा सॉइल जो है ये आपकी फ्लैट और लो माउंट्स ऑफ कश्मीर में पाई जाती है। ये सॉइल आपकी कश्मीर और किश्तवाड़ एरिया में पाई जाती है। आपको ये कश्मीर एरिया में पामपोर, मटन, त्राल, कुलगाम, काजीगंड एरिया में आपको ये देखने को मिलती है। केरवा जो है इसमें सूटेबल है, आ, मैंने आपको बताया अभी सैफरॉन है, फ्रूट्स वगैरह आ गई, ये सब चीज़ें आपको केरवा सॉइल में देखने को मिलती है। ठीक है, चलिए आओ अगले सवाल के ऊपर। अगला सवाल आपसे पूछा, what is the approx contribution of horticulture sector in economy of Jammu and Kashmir? Jammu and Kashmir की इकोनॉमी में हॉर्टिकल्चर कितने परसेंट कंट्रीब्यूट करता है? तो हॉर्टिकल्चर आपका सात से आठ परसेंट कंट्रीब्यूट करता है economy of Jammu and Kashmir में। क्लियर? ठीक है, चलिए आ जाओ भाई अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, how much fund have been allocated for new J and K industrial development scheme? New J and K industrial scheme जो है उसके लिए कितना फंड एलोकेट किया गया है? तो ये है अट्ठाईस हजार चार सौ करोड़। ओके, पहला ही है आपका करेक्ट आंसर। चलिए अगला सवाल regarding reorganisation act 2019, which section of Jammu and Kashmir reorganisation act 2019 says that the legislative assembly can make laws on any subject contained in state list except public order and police.
and concurrent list. तो ये कौन सी सेक्शन में कहा गया है? Section 32 1, section 14 1, section 14 6 या फिर इनमें से कोई भी नहीं। यस, तो इट्स सेक्शन 32 1। क्लियर है? सेक्शन 32 1। अगर यहाँ पे मैं आपको बात करूँ सेक्शन 14 1 की, सेक्शन 14 1 में आपका एलजी की बात की गई है, ठीक है। एलजी जो आपका जे एंड के का एडमिनिस्ट्रेटर रहेगा, ठीक है, ये आपका 14 1 में कहा गया है। 14 6 की अगर मैं आपसे बात करूं तो 14 6 में आपको कहा गया है भाई सीट्स रिजर्व आपकी एससी एंड एसटी के लिए लेजिस्लेटिव असेंबली में, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली में आपकी रिजर्व सीट रहेंगी किसके लिए? एससी एंड एसटी के लिए। क्लियर? ये भी आपने सेक्शंस याद रखनी है। क्लियर है? चलो आ जाओ भाई अगले एक सवाल की तरफ। अच्छा, ये हो गया आपका खत्म जीके का पोर्शन, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ जनरल साइंस। जनरल साइंस का पहला क्वेश्चन देखिए भाई, the body's tendency to resist acceleration is called. Body की जो टेंडेंसी है वो रेजिस्ट करता है एक्सेलरेशन को, उसको हम लोग क्या कहते हैं? इनर्शिया, फोर्स, एनर्जी या फिर मोमेंटम। यस, जो इनर्शिया है वो क्या होता है? आपकी टेंडेंसी होती है किसी ऑब्जेक्ट की कि चेंज करे अपनी स्टेट ऑफ मोशन को। लॉ ऑफ इनर्शिया हम लोग कहते हैं, न्यूटन का फर्स्ट लॉ जो है उसी को हम लोग लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। तो इट्स इनर्शिया, ठीक है भाई। तो पहला ही ऑप्शन हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। फोर्स क्या है? ये फोर्स आपको पता है भाई, किसी भी चीज़ पे हम लोग जब फोर्स लगाते हैं तो मतलब कि motion of body to distort it, तो वो क्या हो जाता है आपका फोर्स हो जाता है, ठीक है। ये कंसेप्ट जो आपका फोर्स का है एक्सप्लेन किया गया था बेसिक टर्म्स में, किसने? एस आई आइजैक न्यूटन के द्वारा, थर्ड लॉ ऑफ मोशन, ठीक है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन, ये आपने याद, जो इनके तीन लॉ ऑफ मोशन थे न्यूटन के उसमें, ठीक है। तो नेक्स्ट आपसे एनर्जी की बात की गई है। एनर्जी क्या चीज़ है? एनर्जी आपकी कंजर्व्ड क्वांटिटी होती है। क्या होती है? कंजर्व्ड क्वांटिटी होती है। ये ना ही आप क्रिएट कर सकते हो ना ही आप डिस्ट्रॉय कर सकते हो। क्लियर है? चलो आ जाओ अगले सवाल की तरफ। Which process is involve in the senescence of fruits and vegetables? Yes, question second general science का भाई, कौन सा प्रोसेस है? ऑस्मोसिस, ट्रांसपायरेशन, रेस्पायरेशन या प्लास्मोलिसिस, कौन सा प्रोसेस है ये? तो इट्स रेस्पायरेशन। ओके, कौन सा प्रोसेस होता है प्लांट्स एंड फ्रूट्स में जो आपका इन्वॉल्व होता है सेंसिन में, दैट इज रेस्पायरेशन। रेस्पायरेशन क्या है? ये ब्रेक डाउन करता है आपकी ऑर्गेनिक सब्सटेंस को। क्या करता है भाई?
ब्रेक डाउन करता है आपकी ऑर्गेनिक सब्सटेंस को, जैसे कि आपके पास कार्बोहाइड्रेट्स हैं, फैट्स हैं, प्रोटीन्स को कर देता है सी ओ टू में, वाटर है, एनर्जी है, ये सभी चीज़ें आपको क्या करता है, ब्रेक डाउन करता है आपका रेस्पायरेशंस। ठीक है, तो आपका थर्ड हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए अगला सवाल, which type of energy resource is geothermal energy. इनमें से कौन सी एनर्जी है जो आपकी जियोथर्मल एनर्जी है? Conventional and renewable energy, non conventional, non renewable, non conventional and renewable या none of these. Energy resource आपकी जियोथर्मल एनर्जी है जो, तो वो है आपका non conventional and renewable energy. Clear है, थर्ड वन आपके पास हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो सोर्स ऑफ एनर्जी जो है वो आपकी कैप-, कैपेबल होती है कि भाई यूजफुल एनर्जी को हम लोग यूज कर सकें लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए। ठीक है भाई, ये आपने याद रखना है। और आपकी जो एनर्जी है ये दो प्रकार की होती है, एक रिन्यूएबल एनर्जी होती है, रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी, दूसरी आपकी non renewable source of energy होती है। जियोथर्मल एनर्जी की बात हुई है यहाँ पे, तो जियोथर्मल एनर्जी आपकी होती क्या है, जो आप हीट स्टोर की होती है ना अर्थ की क्रस्ट में, उसको यूज करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। हीटिंग एप्लीकेंट से आप जब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं तो वो होती है हमारे पास जियोथर्मल एनर्जी। क्लियर, कौन सी? जियोथर्मल एनर्जी। क्लियर, ये आपने याद रखना है। ठीक है, चलो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जनरल साइंस मैंने आपके आ, वहां पे जाओगे तो general science, physics, chemistry, bio इस नाम से आपको प्लेलिस्ट मिलेगी। सारे टॉपिक वाइज मैंने आपके बेस्ट एमसीक्यूज करवाए हैं, वो प्लेलिस्ट एक बार जरूर से चेकआउट करके देख लेना भाई, मिस आउट नहीं करना, बहुत पछताओगे, जाके मेरे कहने पे एक बार चेकआउट कर लेना। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए। In a transverse wave medium particles oscillate dash to the direction of the propagation of wave. Yes, transverse wave medium particles जो होते हैं वो ऑसिलेट करते हैं क्या, पैरेलल, परपेंडिकुलर, रैंडमली, या फिर medium particles don't oscillate to the direction of propagation of the wave. क्या, तो परपेंडिकुलर, ओके क्लियर, यहाँ पे क्या आपका परपेंडिकुलरली आपकी ऑसिलेट करते हैं पार्टिकल्स। ठीक है, वेव क्या है, वे एक आपकी प्रोपोगेशन है एनर्जी की डिस्टर्बेंस जो एक प्लेस से दूसरी जगह शिफ्ट कर देता है, उसको हम लोग कहते हैं वेव। क्लियर, ट्रांसफर वेव क्या होती है, ये आपका वो वेव है जिसमें आपका मीडियम पार्टिकल जो है वो मूव करता है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। किसमें, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। ये आपको ट्रांसफर वेव से याद रखना है, ट्रांसफर वेव हमेशा परपेंडिकुलर ही डायरेक्शन में मूव करते हैं। ऑप्शन सेकंड हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए, ozone layer present in atmosphere absorbs, ozone layer जो आपकी एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होती है क्या ऑब्जर्व करती है ये, infrared light arriving from the sun, ultraviolet light arriving from the sun, Visible light arriving from the sun या चार्ज पार्टिकल रीचिंग अर्थ। तो ये आपसे पूछा क्या गया भाई, ओजोन लेयर जो है ये आपकी प्रेजेंट एटमॉस्फेयर में होती है, ऑब्जर्व क्या करती है? ओजोन लेयर जो है आपका ओजोन शील्ड आप लोग कहते हैं, जो आपकी अर्थ के स्ट्रेटोस्फेयर में देखने को मिलती है, वो आपकी ऑब्जर्व करती है मोस्ट ऑफ सन की अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन। तो अल्ट्रावायलेट लाइट जो आपकी सन से आ रही है उसको ये ऑब्जर्व करती है। क्लियर है, याद रखना है ये आपने रिगार्डिंग ओजोन। ठीक है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन कौन सी होती है? यूवी रेज। ठीक है, जो आपकी डेंजरस यूवी रेज होती हैं वो जो हमारी अर्थ पे आके हिट करेंगी, हार्मफुल सब्सटेंस लेके आएगी जो लिविंग ऑर्गेनिज्म को हानिकारक हानि पहुंचाती है, तो उसको ये क्या करती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। तो क्वेश्चन ऑप्शन सेकंड हो जाएगा आपका इसके लिए करेक्ट आंसर। क्लियर, चलो आ जाए अगले सवाल के ऊपर भाई। Dash states that the force between the two electric charges reduces to a quarter of its former value when the distance between them is doubled. अब क्या बोला गया है, इनमें से ये कौन सा लॉ है जो स्टेट करता है फोर्स दो इलेक्ट्रिक चार्ज की रिड्यूस हो जाती है पुरानी वैल्यू से अगर उनके जो डिस्टेंस है हम लोग डबल कर दें। ये कौन कहता है? पास्कल लॉ कहता है, ओम्स लॉ कहता है, कॉलम्स लॉ कहता है या हुक्स लॉ कहता है? यस, तो ये आपका कॉलम्स लॉ कहता है। क्लियर, थर्ड वन हो जाएगा आपका correct answer. Coulomb's law state करता है आपकी जो फोर्स होती है दो इलेक्ट्रिक चार्जेस की वो रिड्यूस होती है क्वार्टर में अगर उसकी फॉर्मर वैल्यू जो है उससे दोनों की जो अगर डिस्टेंस को हम लोग डबल कर दें। ठीक है भाई, ये आपने याद रखना है रिगार्डिंग कॉलम्स लॉ। अगर डिस्टेंस उन दोनों के बीच में डबल होगा तो फोर्स जो है वन फोर्थ हो जाएगी ओरिजिनल फोर्स से। क्लियर, जैसे ही डिस्टेंस डबल होगा तो उसकी जो आपका क्या है, मैंने क्या बोला आपको, जो उसकी फोर्स है वो आपकी वन फोर्थ हो जाएगी उसकी ओरिजिनल से। ओरिजिनल जितनी होगी तो उसका वन फोर्थ ये हो जाता है। ये किसने कहा था? कॉलम्स लॉ ने। ये आपने याद रखना है। ठीक है, चलो आ जाए अगले सवाल की ओर। Saffron is obtained from dash of a plant. Saffron जो है आपका कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है? लीव्स प्लांट की, स्टेम प्लांट की, अनदर एंड होल फ्लोर या stigma and style of the flower. Yes, किस में से ये आपको uh, किया जाता है? प्लांट सेफ्रॉन किस में से आप ऑब्टेन करते हैं प्लांट की? तो ये है आपका stigma and style. Stigma and style. Saffron spice जो है ओरिजिनेट करता है फ्लोर से, जिसका नाम होता है क्रॉकस सटाइवस। ओके, ये भी आपको याद रखना है, क्रॉकस सटाइवस। ओके, क्रॉकस स्टेवस, ये नाम भी आपने याद रखना है। क्रॉकस स्टेवस ये है कॉमनली नाम जिसको हम लोग सैफरॉन क्रॉकस भी कहते हैं, सैफरॉन क्रॉकस। तो ये आपका विविड क्रिम्सन स्टिग्मा और स्टाइल से प्रोड्यूस किया जाता है। थ्रेड्स लाइक शेप होती है इनकी, क्लियर, थ्रेड्स लाइक शेप होती है, धागे धागेदार होता है ये, तो वैसा होता है। कलरिंग एजेंट होता है ये फूड, फूड में, स्पाइस जो है इसका डिफरेंट डिफरेंट टाइप का होता है। और ये जो है एक फ्लोर जो होता है उसमें से जस्ट तीन थ्रेड्स निकलते हैं आपके, ठीक है, एक फूल में से जस्ट तीन थ्रेड्स निकलते हैं। तो वो थ्रेड्स कहाँ से निकलते हैं भाई? आपके स्टिग्मा से, ओके, ये आपने याद रखना है। स्टिग्माज जो हैं आपके इसमें से निकलते हैं तीन फूल, ठीक है भाई। और ये जो फूल है एक ही बार, एक, एक साल में एक ही बार ये उगता है, ठीक है, एक ही बार ये उगता है, ठीक। चलो काफी डिटेल में चले गए हम लोग, चलो अब चलते हैं अगले सवाल की ओर। The number of valence electrons in the element silicon with atomic number 14 is, yes, silicon में आपसे पूछा गया नंबर ऑफ वैलेंस कितने होते हैं जब अगर एटॉमिक नंबर 14 है। देखो भाई अगर सिलिकॉन की बात करें यहाँ पे तो इसके पास इलेक्ट्रॉन कितने हैं भाई? 14 टोटल, क्लियर है। अगर लेवल वन में देखें तो दो इलेक्ट्रॉन है, लेवल टू में आठ मोर हो जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। चार जो इलेक्ट्रॉन्स बच जाते हैं वो लेवल थ्री के लिए होते हैं। तो सिलिकॉन्स के जो वैलेंस कितने बचते हैं आपके पास, तो वो बचते हैं सिर्फ चार। कितने बचते हैं? चार ही बचते हैं। तो आपका ऑप्शन फोर्थ ही है आपका करेक्ट वन, क्लियर, याद रखना है ये आपने। और मटेरियल जो आपका गुड कंडक्टर है और गुड इंसुलेटर है उसको हम लोग कहते हैं semiconductor, semiconductor, okay, semiconductor, ये आपने याद रखना है वर्ड। सेमीकंडक्टर क्या है? ये एक गुड कंडक्टर नहीं है, गुड इंसुलेटर है, मतलब कि आपकी इलेक्ट्रिक सप्लाई को रोकता है, ये पास नहीं होने देता। जैसे आपके पास सिलिकॉन है, ये जो आपकी एग्जांपल है, जर्मेनियम है आपकी, ये सभी चीज़ें क्या है आपके पास सेमीकंडक्टर की एग्जांपल्स हैं, ठीक है। चलो यस, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल आपसे पूछा गया है, which of the following statement is correct for the resistance of a pure metal and its alloy if the length and the cross sectional area is same. अभी यहाँ पे आपसे पूछा गया है करेक्ट रेजिस्टेंस किसका, प्योर मेटल का और उसके अलॉय का, अगर लेंथ उसकी क्रॉस सेक्शनल एरिया की सेम रहेगी तो क्या यहाँ पे करेक्ट होगा statement. Resistance of pure metal will always be greater than its alloy, ऐसा नहीं होगा भाई। Resistance of pure metal will always be less than its alloy, बिल्कुल सही बात है। रेजिस्टेंस जो प्योर मेटल की रहेगी वो हमेशा एलॉय से कम रहेगी, ये आपने याद रखना है, ठीक है। तो ऑप्शन सेकंड हो जाएगा आपके पास करेक्ट आंसर, ठीक है। रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस ये दो चीज़ें आपने याद रखनी है, क्या चीज़ें हैं। अगर मैं आपसे बताऊं रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी क्या है, ये प्रॉपर्टी है कंडक्टर की जो आपका अपोज करती है किसको, फ्लो ऑफ करंट को। क्लियर, फ्लो ऑफ करंट को अपोज करती है। अब रेजिस्टेंस क्या चीज़ है, रेजिस्टिविटी तो होगी, रेजिस्टेंस ये आपकी प्रॉपर्टी है कंडक्टर की जो अपोज करती है अगेन आपकी किसको, फ्लो ऑफ करंट को। किस पे वो डिपेंड करता है, उसकी शेप और उसके साइज पे और मटेरियल क्या है और टेम्परेचर कितना है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, रेजिस्टेंस। ठीक है, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस को हम लोग डोनेट करते हैं आर से, एसआई यूनिट होती है रेजिस्टेंस की आपकी ओम, ये आपने याद रखना है ओम। ठीक है, तो ओम आप लोग ऐसे डिनोट करते हो। ठीक है, ओम, ओके, ओम रेजिस्टेंस की एसआई वैल्यू ओम। चलो, yes, insolation is associated with, insolation आपकी किससे एसोसिएटेड है, solar energy, exo, exosphere and its gases, air pressure या फिर सीजनल विंड्स। यस, आइसोलेशन आपका किससे एसोसिएटेड है भाई, आइसोलेशन, यस, आइसोलेशन आपका सोलर एनर्जी से एसोसिएटेड है। आइसोलेशन, अर्थ की जो सरफेस होती है वो रिसीव करती है मोस्ट ऑफ दी एनर्जी किसमें, शॉर्ट वेवलेंथ्स में। ठीक है, शॉर्ट वेवलेंथ्स में वो रिसीव करती है आपकी एनर्जी, और वो जो एनर्जी रिसीव की जाती है आपकी अर्थ के द्वारा, इनकमिंग सोलर रेडिएशन के द्वारा, उसको हम लोग क्या कहते हैं, आइसोलेशन। ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, इस आइसोलेशन। तो दैट्स वाई सोलर एनर्जी से एसोसिएटेड है आपकी आइसोलेशन। क्लियर, समझ आई? चलो अब चलते हैं अगले सवाल की ओर। Next question, ozone depletion potential ODP is the measure of ozone depletion capability of refrigerant compared to the that of R eleven, R seven one eight, R seven one seven, R twenty two. क्या चीजें हैं ये सब चीजें भाई, चलो बताओ। यस, क्या है ये, compare to that of R eleven. क्या, क्या बात भाई, यहां से क्या बात बोली गई है, तो इट्स आर इलेवन. ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा आपका correct answer. ODP that is ozone depletion potential. ठीक है, तो ये क्या है, एक केमिकल कंपाउंड है जिसकी रिलेटिव अमाउंट ऑफ डिग्रेडेशन जो होती है ओजोन लेयर की, वो कॉज करती है क्या भाई साहब आपका सी एफ सी इलेवन। ठीक है, C F C eleven, okay, C F C eleven, और वो फिक्स रहती है ओ डी पी की कितनी, वन पॉइंट ओ। ठीक है, वन पॉइंट ओ आपकी ये फिक्स रहती है। ये क्या चीज है आपकी, ट्राइक्लोरोफ्लोरोमीथेन, सी एफ सी जो है आपकी, ये क्या चीज है, ट्राइक्लोरोफ्लोरोमीथेन। ओके, ये आपने याद रखना है, ये फिक्स रहती है one point O. Okay, one point O, O D P that is ozone, ozone depletion potential की ये फिक्स रहती है वन पॉइंट ओ। ओडीपी जो आपके एस्टिमेटेड मॉलिकुलर स्ट्रक्चर जो आपकी सब्सटेंस का गिवन होता है वो एस्टिमेटेड रहता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स में ओडीपी आपको रफली इक्वल देखने को मिलता है, कितना भाई साहब, पाँच से पंद्रह के दरमियान, पाँच से पंद्रह के दरमियान क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की अगर बात करेंगे तो। क्लियर है भाई साहब, चलें अब अगले सवाल की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछे, which of the following types of marine organism determines the quantum of fish stock? Yes, इनमें से कौन सा मैरीन ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म है जो आपका डिटरमाइन करता है क्वांटम, अ, किसका, फिश स्टॉक का? अ, फाइटोप्लांटिंग, जू प्लांटिंग, अ, जू प्लैंक्टन, अ, सी ग्रास या फिर सी वीड्स। यस, तो it's zooplankton. Okay, option second हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, जू प्लैंक्टन। ठीक है, quantum, uh, of fish stock determine किया जाता है जू प्लैंक्टन के द्वारा। जू प्लैंक्टन जो है ये प्ले करता है आपका विटल रोल फूड वेब में और फूड चेन में। क्लियर है, food web and food chain, food web and food chain में आपका ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जू प्लैंक्टन। ठीक है भाई, आ, बाकी तो हम्म, ठीक है, जू प्लैंक्टन बेस्ड जो आपकी क्वालिटी होती है स्पीशीज डाइवर्सिटी की, वो आपकी फिशरीज रिसोर्स होगी, फर्टिलिटी होगी, हेल्थ ऑफ इकोसिस्टम, सारी चीज़ें देखता है। ठीक है भाई, ये जो है आपके अबेंडेंट रहते हैं मैनग्रोव वाटरवेज में, मैनग्रोव वाटरवेज में जो एडजेसेंट होते हैं आपके कोस्टल वाटर्स में। ठीक है, किसमें, कोस्टल वाटर्स में, कोस्टल एरिया जो होते हैं वहां पे आपको ये देखने को ज़्यादातर देखने हैं जू प्लैंक्टन। ओके, जू प्लैंक्टन। चलिए आ जाए भाई अगले क्वेश्चन पे, which of which one of the following biosphere reserve has UNESCO recognition? इनमें से कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व है जिसको यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज करा हुआ है? मानस, अ, कंचनजंगा, अ, शेषाचलम हिल्स या ग्रेट निकोबार? यस, तो yes it's Great Nicobar. Okay, option fourth हो जाएगा आपका correct answer. Great Nicobar biosphere reserve जो है वो इनकम्पास करता है large part of island Great Nicobar का अप्रॉक्स 85%। कितना? 85%। ठीक है, 85% आपको ये याद रखना है। तो 2013 में इंक्लूड किया गया था लिस्ट में ये, कब? 2013 में। ठीक है, याद रखना है आपने ये। चलिए आ जाओ, ecological footprint represents, ecological footprint जो है ये क्या रिप्रेजेंट करता है? Area of productive land and water to meet the resources requirement. बिल्कुल भाई सही स्टेटमेंट है, यहीं पे हम रुक जाएंगे, आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है भाई साहब। इकोलॉजिकल फुटप्रिंट जो होता है वो आपका, अ, मेजर करता है demand and supply of nature. ठीक है, नेचर की डिमांड और सप्लाई को ये क्या करता है भाई आपका अकाउंट मेजर करता है ये। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क जो है ये आपका मेजर करता है क्या, human demand and natural capital को। क्लियर, कौन? That is global footprint, uh, network. ठीक है, ये आपने याद रखना है। ठीक, चलिए।
अब चलते हैं अगले सवाल की ओर। Renewable, uh, natural resource include, renewable natural resource क्या इंक्लूड करता है? Air, yes, water, yes, soil, yes, all of above. तो ये सभी चीज़ें आपके पास रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज देखने को मिलती हैं। एयर आपकी रिन्यूएबल है, वाटर आपकी रिन्यूएबल है, सॉइल आपकी रिन्यूएबल है, तो ये आपको याद रखनी है रिगार्डिंग रिन्यूएबल। क्लियर है भाई साहब? रिन्यूएबल, रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल फर्क, फर्क क्या होता है भाई साहब? रिन्यूएबल रिसोर्स जो होती है ये अपने आप को क्या करती है, रीन्यू कर लेती है, ठीक है, रीन्यू कर लेती है। नॉन रिन्यूएबल जो है ये अपने आप को रीन्यू नहीं कर सकती। रीन्यू जो है आपकी लो कार्बन एमिशंस होती हैं और जो आपकी नॉन रिन्यूएबल होती है उसमें कार्बन एमिशन आपको ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। चलो, a river with high B O D value indicates, yes, एक रिवर आपकी जिसकी हाई बी ओ डी वैल्यू हो तो वो क्या इंडिकेट करता है? पहली चीज आपको बी ओ डी चीज क्या है sir? That is biological, okay, biological oxygen demand, biological oxygen demand होता है आपका, दैट इज बीओडी वैल्यू, ठीक है। तो ये क्या इंडिकेट करता है? High pollution level, clean water, presence of crocodile या नन ऑफ दीज। यस, क्या है? तो बीओडी लेवल जो हाई है आपका अगर, तो वो रिवर का इंडिकेट करेगा हाई पॉल्यूशन लेवल है आपका। क्या इंडिकेट करता है भाई आपका? हाई पॉल्यूशन लेवल, ठीक है भाई। अगर too much organic matter water में ऐड करोगे तो अवेलेबल ऑक्सीजन जो है वो आपकी यूज्ड अप हो जाएगी और ऑक्सीजन इंडिपेंडेंट एक्वेटिक लाइफ को जो है वो मर जाएगी। जो जितनी भी आपकी रिवर में एक्वेटिक मैरीन लाइफ जो आपके रह रहे हैं वहाँ पे स्पीशीज एक्वेटिक लाइफ वाले, वो सभी के सभी मर जाएंगे अगर आपका BOD biological oxygen, oxygen demand जो है वहाँ पे बढ़ जाएगी तो, ठीक है भाई। तो वाटर पोल्यूशन जो रिवर का होता है वो मेजर किया जाता है किसके अमाउंट में, दैट इज डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन के द्वारा, ठीक है, डीओ के द्वारा, DO that is dissolved oxygen, ठीक है। ये मेजर करता है कितना ऑक्सीजन डिजॉल्व हो सकता है वाटर में, तो उतना ही ऑक्सीजन अवेलेबल रहता है आपकी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म के लिए जितने में वो जिंदा रह सकें और वाटर क्वालिटी सही हो सके। क्लियर? तो बीओडी लेवल जितना हाई होगा उतना पॉल्यूशन लेवल आपका पानी में ज्यादा रहेगा, ठीक है। चलिए, fundamental role of root hairs in plant is, fundamental role क्या है आपका रूट हेयर्स का प्लांट में? To protect the root from soil microbes, nopes. To protect the young roots from the damage of course of soil particles, नहीं भाई ये भी नहीं है।
To absorb water and mineral salts from the soil, बिल्कुल सही बात है भाई, रूट हेयर्स का यही काम होता है, ठीक है, यही रोल होता है इनका। To bind soil particles to the root from mix fixing, नहीं भाई साहब, तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ऑब्जर्व करता है वाटर को और मिनरल सॉल्ट को सॉइल से, ठीक है, फंडामेंटल रोल होता है आपका किसका, रूट हेयर्स का। रूट क्या है, ये आपका डिसेंडिंग पार्ट है आपके प्लांट का जो डेवलप होता है रेडिकल से, ठीक है। रूट जो है ऑलवेज ग्रो होगा सॉइल अवे, सॉइल से और लाइट से, रूट सॉइल और लाइट से ग्रो होगा। रूट के हेयर जो होते हैं वो हेल्प करते हैं आपके सरफेस जो होती है रूट्स की उसको, अम, अ, उगने में, ठीक है। मॉडिफिकेशन अगर हम बात करें टॉप रूट्स की, ठीक है, तो कॉनिकल जो होता है वो कैरेट का होता है, ये मॉडिफिकेशन होते हैं। कॉनिकल आपकी अगर बात करेंगे तो वो कैरेट का होगा। नेपी फॉर्म की बात करें वो आपकी टर्निप और बीट की होगी। प्लस फूसी फॉर्म की अगर बात करें तो वो आपकी रेडिश की देखने को मिलती है। तो ऑप्शन थर्ड हो जाएगा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट आपसे क्या पूछा गया है, द वेव फंक्शन, ठीक है, that represents the wave function आपका रिप्रेजेंट क्या करता है, intensity function, velocity function, probability function या एम्पलीट्यूड फंक्शन, क्या आपका रिप्रेजेंट करता है? यस बताइए भाई। तो अगर आप लोग डिस्प्लेसमेंट की बात करोगे वेव की, वहां पे जो आपकी पोजीशन है तो वो आपकी क्या होती है, एम्पलीट्यूड। क्या होती है भाई, एम्पलीट्यूड। तो आप लोग एम्पलीट्यूड को क्या मेंशन करते हैं भाई, ये मेंशन करते हैं, तो यही क्या है आपका एम्पलीट्यूड फंक्शन है। क्या है ये, एम्पलीट्यूड फंक्शन को ये रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। समझ, वेव नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को जब आप पढ़ेंगे मैकेनिक्स में, वेव मैकेनिक्स में, तो वहां पे आपको डिस्प्लेसमेंट की अगर जब बात होगी तो वहां पे जो फंक्शन होता है आपका, तो पोजीशन में, अ, मैग्नीट्यूड का डिनोट किया जाता है इसके थ्रू, तो वो ये आपका होता है एम्पलीट्यूड। क्लियर है, एम्पलीट्यूड, ठीक है, क्लियर। चलो आ जाए अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे देखिए क्या पूछा गया है, which among the following has been identified for maximum potential of tidal power in India. इनमें से कौन सा आइडेंटिफाई किया गया है मैक्सिमम पोटेंशियल है जिसमें टाइडल पावर ऑफ, अ, इंडिया में, टाइडल पावर इंडिया में किसमें है ये, गल्फ ऑफ कच्छ में, पाल्क स्ट्रेट में, गल्फ ऑफ कैम्बे में या फिर सुंदरबंस में? यस, तो it's gulf of Cambay. Okay, option third हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। इसको आइडेंटिफाई किया गया है क्या भाई साहब, हाई, अ, मैक्सिमम पोटेंशियल है टाइडल पावर इंडिया की, गल्फ ऑफ कैम्बे। क्लियर, याद रखना है, गल्फ ऑफ खंबत भी कहते हैं जिसको गल्फ ऑफ कैम्बे कहते हैं। ये आपका ट्रम्पेट शेप्ड गल्फ है अरेबियन सी में, जो आपके नॉर्थवर्ड कोस्ट आपको गुजरात में देखने को मिलेगा, गुजरात स्टेट में, और, अ, मुंबई और काठियावाड़ पेनिनसुलर में आपको ये देखने को मिलता है। ठीक है भाई, मुंबई और काठियावाड़ पेनिनसुलर में तो गल्फ ऑफ खम्बे है, खंबत जिसको कहते हैं, गल्फ ऑफ कैम्बे भी इसको कहा जाता है। तो ये हो जाएगा आपका correct answer. Gulf of Kutch की अगर बात करें तो ये आपको कच्छ में देखने को मिलता है, कहाँ पे? गुजरात में, ठीक है। ये भी अरेबियन सी, ठीक है, आर्म ऑफ अरेबियन सी और रन ऑफ कच्छ के पास में आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको रन ऑफ कच्छ, जहाँ सॉल्ट वेस्ट आपको यहाँ देखने को मिलता है, ठीक है भाई, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे आ गया पाल्क स्ट्रेट। पाल्क स्ट्रेट जो है आपको पता है बे ऑफ बंगाल में आपको पड़ेगा। ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में, नॉर्दर्न पार्ट ऑफ श्रीलंका को बाउंड करता है हमारे साउथ पम्बन आइलैंड में, इंडिया में। और एडम्स ब्रिज जो आपका रामा ब्रिज है, तो वो म्यांमार और मन्नर एरिया जो है, मन्नर आइलैंड जो है श्रीलंका का, उनको भी कनेक्ट करवाता है पाल्क स्ट्रेट, ठीक है भाई। और साउदर्न पोर्शन जो है इस स्टेट का, इसको हम लोग कहते हैं पाल्क बे, ये भी आपने याद रखना है। साउथ मोस्ट पोस्ट पार्ट जो है उसको पाल्क बे कहा जाता है, ठीक है। चलो, yes, water pollution in a river is measured by dissolve quantity of chlorine, ozone, nitrogen या ऑक्सीजन। यस, क्या पूछा गया है भाई आपसे? वाटर पॉल्यूशन की जो क्वालिटी है वो हम मेजर करते हैं डिसॉल्व क्वांटिटी किसकी, ऑक्सीजन की, नाइट्रोजन की, ओजोन की या क्लोरीन की। अभी हम लोगों ने पीछे बात की थी, मैंने आपको क्या बोला था, D O that is dissolve oxygen. तो ये किससे की जाती है भाई? ऑक्सीजन से। किससे? ऑक्सीजन से। ऑर्गेनिक मैटर जो वाटर में ज़्यादा एड ऑन हो जाते हैं उसकी वजह से क्या होता है, इनऑर्गेनिक बैक्टीरिया वहाँ पे हो जाता है, जो ऑक्सीजन लेवल है वो रिक्वायर्ड नहीं होता, वो वहाँ पे प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से एक्वेटिक लाइफ डिस्टर्ब होता है और जो एक्वेटिक स्पीशीज़ हैं उनकी डेथ होना शुरू हो जाती है, ठीक है भाई, क्लियर। अब पॉल्यूशन यहाँ यहाँ पे होगा किसकी वजह से, पॉल्यूशन कॉज किसकी वजह से होता है, ये आपकी आ, कुछ है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे हर्बिसाइड्स हैं, क्या है भाई आपके पास हर्बिसाइड्स देखने को मिलता है। हर्बिसाइड्स क्या चीज़ है भाई? हर्बिसाइड्स ये एक सब्सटेंस होता है जिसको आप लोग वीड किलर्स कहते हैं, ये प्लांट्स को मार देता है, weed killers, okay, weed killers है, ये टॉक्सिक टू प्लांट्स होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास होता है इंसेक्टिसाइड्स, ये आपको इंसेक्ट को मारता है, ठीक है, इंसेक्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड ये आपका आ, किल करता है किसको भाई साहब, इंसेक्ट्स को, ये भी आपने याद रखना है, इंसेक्टिसाइड्स। नेक्स्ट आपके पास fungicide, fungicide, okay, fungicides, fungicides क्या है, सिंपल आपको पता चल रहा होगा, ये आपकी फंजाई को डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। फंजाई कर क्या, किसको, फंजाई को डिस्ट्रॉय कर देता है, जो आपकी फंगाई होती है ना, फंगस, तो उसको ये डिस्ट्रॉय कर देता है। नेक्स्ट आपके पास रोटंडी साइड, रोटंडी साइड, रोटंडी साइट्स। तो ये रोटेंडी साइट्स क्या हैं सर? ये आपका रोटेंट्स जैसे रैट हो गया, ओके, उसके बाद माइस हो गई, इन सभी को ये मार देता है। तो ये रोटेंड साइट हो गया। तो ऑक्सीजन ही है जिससे हम लोग डिजॉल्व क्वांटिटी मेजर करते हैं। क्लियर है, समझ आइए? तो ये था भाई आज का सेशन। तो इसी के साथ हमारे कंप्लीट हो गए हैं कितने, 120 एमसीक्यूज, ठीक है। तो आप लोग अब मुझे कमेंट करके बताएंगे कि सर आपके कितने बन रहे हैं 120 में से, ठीक है। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइएगा कितना है आपका स्कोर और कहाँ पे आप खड़े हो पा रहे हैं। प्लस Sectional Mock Test ज़रूर से देख लेना। और अभी आपके पास टाइम नहीं है वीडियोस देखने का, तो आप लोगों ने एक काम करना है, Telegram पे जाना है, वहाँ पे फाइल्स में जाना है, सारे के सारे मॉक्स को डाउनलोड करना है। पहले आपने Sectional मॉक्स अटेम्प्ट करने हैं, अगर आपने किए हैं वेल एंड गुड, फिर से करने हैं। ये क्या फिर से करने हैं, क्योंकि आपको पता है प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ आपके लिए बनाए गए हैं। फिर से डाउनलोड करो, फिर से रिवाइज करो, ठीक है। रिवीजन इज द की, फिर से रिवाइज कर लो इनको। सेक्शनल के बाद आपको ये दो मॉक टेस्ट मिलेंगे देखने को, ठीक है। दो मॉक टेस्ट है, मैंने आपको प्रॉमिस किया था दो फुल मॉक टेस्ट करवाऊंगा, तो ये दो आपके फुल मॉक टेस्ट हो गए हैं। ये दो भी आपने डाउनलोड करना है, प्लस इनको भी अच्छे से रिवाइज करना है। Telegram पे जुड़ जाइएगा, आपके जो फर्दर एग्जाम आ रहे हैं जैसे इंस्पेक्टर का है, पटवारी का है, उनके भी हम लोग प्रॉपर तरीके से तैयारी करेंगे ऐसे ही मिलके। बाकी वेरियस सोशल मीडिया हैंडल से यहाँ पे भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है भाई। तो ये था हमारा आज का सेशन। चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा, प्लस बेल आइकॉन को भी दबा देना, और वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, प्लस अगर वीडियो पसंद ना आई हो तो डिसलाइक करके हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि भाई साहब क्या थोड़ा बहुत हम इम्प्रूवमेंट करें आपको जो वीडियो हमारी अच्छी लगे, ठीक है। तो चलो मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक आप पढ़ते रहें, खुश रहें। God bless you, keep learning, keep sharing.